हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel success Rojgar में। दोस्तों बात करेंगे बिहार में अनुबंध के आधार पर बम्पर भर्ती प्रक्रिया के बारे में, जिसमें महिला पुरुष दोनों आवेदन कर पाएंगे। और साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं लेखा सहायक, कनिष्ठ सहायक, लैब सहायक, आशु लिपिक, नर्स और भी कई सारे विभिन्न पदों पे वैकेंसी निकाला गया, जिसमें आपको बता दें तो नौ पोस्ट पे टोटल ये वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि एप्लीकेशन फॉर्म को किस तरीके से फिलअप करना है। और सबसे बड़ी बात कि इस एप्लीकेशन फॉर्म को जो आप फिलअप करेंगे तो ऑफलाइन के माध्यम से फॉर्म को फिलअप करने हैं। वो ऑफलाइन के माध्यम से ये फॉर्म आपको कहाँ पे मिलेंगे और साथ ही साथ बता दें तो इसमें योग्यता, चयन प्रक्रिया, वेतन और आवेदन शुल्क और साथ ही साथ इसमें जो फॉर्म फिलअप करने के बाद आपको इस फॉर्म को कहाँ पे भेजने हैं और इस फॉर्म के साथ साथ कौन से वो डॉक्यूमेंट भी आपको साथ में भेजने होंगे, सभी जानकारी एक एक करके आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और चैनल में अभी तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलता रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला नंबर पोस्ट जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे होंगे, सहायक यानी प्रशासन, जिसके लिए आपको सातवें सीपीसी के अंतर्गत सभी पोस्ट के लिए वेतन दिए जाएंगे और जिसके लिए आपको तीन पोस्ट निकाले गए हैं। दूसरा जो है मशीन मैकेनिक, जिसके लिए टोटल दो पोस्ट है। तीसरा जो है सहायक यानी वित्त एवं लेखा, जिसके लिए एक पोस्ट टोटल है। चौथा जो पोस्ट है सहायक वार्डन, जिसके लिए एक पोस्ट है। पांचवा जो पोस्ट है आशुलिपिक ग्रेड यानी स्टेनोग्राफर के, जिसके लिए एक पोस्ट टोटल निकाले गए हैं। अगला जो पोस्ट निकाले गए हैं फ्रेंड्स देख सकते हैं नर्स की है, जिसके लिए आपको एक पोस्ट टोटल निकाले गए हैं। अगला जो पोस्ट है कनिष्ठ सहायक यानी जूनियर असिस्टेंट, जिसके लिए टोटल ग्यारह पोस्ट निकाले गए हैं। आठवां जो पोस्ट है लैब सहायक यानी लैब असिस्टेंट, जिसके लिए नौ पोस्ट टोटल निकाले गए हैं। तो देख सकते हैं अगला जो पोस्ट निकाला गया है पुस्तकालय सहायक, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसके लिए एक पोस्ट टोटल निकाले गए हैं। अब बात करें इस पोस्ट के लिए तो आपका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए और साथ ही साथ इसमें आपको क्या-क्या चीज़ और रिक्वायरमेंट मांगा गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले ज़रूरी बात बता दें तो इस फॉर्म को आपको सबसे पहले जो सेंड करने होंगे दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक आपको इस फॉर्म को फिलअप करने होंगे। और यहाँ पे माप मापता एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले बात करें सहायक यानी सबसे पहला जो पोस्ट है सहायक, जिसके लिए शैक्षिक योग्यता एवं अनुभव क्या होना चाहिए। तो नंबर वन जो बताया गया graduate from a recognise university या इंस्टीट्यूशन, किसी भी इंस्टीट्यूट से ग्रेजुएशन पास होना चाहिए। दूसरा जो टर्म्स बताया गया at least two years experience in administration, दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन से। और तीसरा जो है typing speed of at at least forty word power minute in English या हिंदी, दोनों में आपको फोर्टी वर्ड पावर मिनट होना चाहिए। और आयु सीमा जो बताया गया सत्ताईस साल। इसके बाद जो चयन प्रक्रिया जो बताया गया है रिटर्न या स्किल टेस्ट, इसके लिए आपको देना पड़ेगा।
अगला जो पोस्ट है मशीन मैकेनिक, जिसके लिए आपको कंपल कॉम्पिटेंसी जो बताया गया है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन टेंथ और एबव जो बताया गया, और full time three year diploma after tenth from recognised, इसके लिए आपको सत्ताईस साल होना चाहिए। रिटर्न या स्किल टेस्ट आपको चयन प्रक्रिया में लगेगा। इसके लिए जो बताया गया अगला जो पोस्ट यहाँ पे देख सकते हैं, अगला जो पोस्ट है सहायक, जिसके लिए आपको बताया गया है number one bachelor's degree in commerce from recognised university या institute with two years experience in finance and accounts matters. इसमें बैचलर डिग्री आपका होना चाहिए कॉमर्स फील्ड से और साथ ही साथ दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए अकाउंट्स मैटर्स में, जो फाइनेंस एंड अकाउंट्स में, जिसके लिए आपको चयन प्रक्रिया जो बताया गया है रिटर्न या स्किल टेस्ट आपको देने होंगे। और साथ ही साथ इसमें बता दें आपको तो लेवल फोर के अनुसार इसमें सैलरी दिए जाएंगे और सत्ताईस साल आपका एज लिमिट रखा गया है इस पोस्ट के लिए। अगला जो पोस्ट निकाला गया है सहायक वार्डन, जिसके लिए qualification graduate from recognised university या इंस्टीट्यूट, किसी भी इंस्टीट्यूट से ग्रेजुएशन पास होना अनिवार्य है। और साथ ही साथ एक्सपीरियंस यहाँ पे देख सकते हैं, इसके लिए आपको सत्ताईस साल एज लिमिट रखा गया और इसके लिए केवल और केवल रिटन टेस्ट से आपका सिलेक्शन लिया जाएगा। सिलेक्शन प्रक्रिया के बारे में आगे आपसे चर्चा करेंगे कि किस तरीके से इसमें सिलेक्शन होगा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। आशुलिपिक ग्रेड थ्री के, जिसके लिए आपको यहाँ पे बताया गया ग्रेजुएशन फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट, आपका किसी भी इंस्टीट्यूट से ग्रेजुएशन डिग्री होना अनिवार्य है। और दूसरा जो बताया गया minimum speed of 80 word power minute in shorthand and 40 word power minute in typing, जो आप देख सकते हैं। तीसरा जो बताया गया minimum two year experience in government या सेमी गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या यूटी या ऑटोनॉमस या ऑर्गेनाइजेशन पीएसयू, जिसके लिए आपको सत्ताईस साल एज लिमिट रखा गया। इसके लिए आपको सिलेक्शन जो होगा इसमें तो रिटर्न या स्किल टेस्ट के अंतर्गत लिया जाएगा। इस दोनों एग्जाम को आपको फाइट करने पड़ेंगे। बात करते हैं अगला, तो इसके लिए नर्स जो पोस्ट है, जिसके लिए आपको बीएससी ऑनर्स होना चाहिए, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं। इसके लिए आपको सत्ताईस साल एज लिमिट है, रिटर्न टेस्ट के साथ आपको इसमें सिलेक्शन लिया जाएगा। इसके बाद अगला जो पोस्ट है कनिष्ठ सहायक, जिसके लिए ten plus two examination from a board और its equivalent recognised by the government. Government के किसी भी बोर्ड से आप टेन प्लस टू किए हैं तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा जो टर्म्स बताया गया है और typing speed of thirty word power minute in English और twenty five word power minute in Hindi, यानी टाइपिंग टेस्ट भी आपका स्पीड जो है थर्टी यानी तीस वर्ड पावर मिनट इंग्लिश का होना चाहिए और पच्चीस वर्ड पावर मिनट हिंदी का होना चाहिए। तीसरा जो है कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी विच इंक्लूड्स, जो आप देख सकते हैं इसमें है कम competency in M S Word application software for written या मेल correspondent, जो यहाँ पे देख सकते हैं ये सारी चीज़ें बताया गया। सत्ताईस साल एज लिमिट रखा गया और रिटन या स्किल टेस्ट के साथ इसमें आपको सिलेक्शन लिया जाएगा। अगला जो पोस्ट है लैब सहायक, जिसके लिए आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो बताया गया है आप देख सकते हैं टेंथ और एवं provisional qualification full time one year और टू ईयर डिप्लोमा या certificate after tenth N S Q F level four और फाइव और फ्रॉम एनी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज, जिसके लिए आपको सत्ताईस साल एज लिमिट रखा गया है। रिटर्न या स्किल्स टेस्ट के साथ आपको इसमें सिलेक्शन लिया जाएगा। अगला जो पोस्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं पुस्तकालय सहायक, जिसके लिए आपको graduation from a recognise university या institute with diploma in library science और bachelor's degree in library science from recognise university या इंस्टीट्यूट। और दूसरा जो बताया गया at least one one year working experience in a well lit library, जिसके लिए आपको सत्ताईस साल एज लिमिट रखा गया है और इसके लिए आपको रिटन टेस्ट के साथ इसमें चयन प्रक्रिया लिया जाएगा। बात करें अब इसमें क्वालि आवेदन शुल्क जो लगेंगे, इसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया the application shall be required to pay application fee of पाँच सौ नब्बे, एप्लीकेशन फॉर आर एस पाँच सौ रुपये, जी एस टी अठारह परसेंट आर एस नब्बे रुपये, यानी पाँच सौ नब्बे रुपया टोटल आपको demand draft for the fee should be drawn, जो देख सकते हैं पाँच सौ नब्बे रुपये आपको लगेंगे डिमांड ड्राफ्ट के साथ, जो यहाँ पे बताया गया है। और इसके लिए जो बताया गया यहाँ पे देख सकते हैं application received without fee will be rejected, यानी विदाउट फी जो आप एप्लीकेशन फॉर्म को भरेंगे तो आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पे कुछ ध्यान देने योग्य जो बातें बताया गया है इसको आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। हम बात कर रहे थे चयन प्रक्रिया, तब चयन प्रक्रिया इसमें किस तरीके से लिया जाएगा, तो आपको सबसे पहले बता दें लिखित परीक्षा और योग्यता परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट लिस्ट के द्वारा चयन प्रक्रिया लिया जाएगा। और यहाँ पे बताया भी गया है, तो आप इसको चाहे तो पढ़ सकते हैं। आवेदन आपको कैसे करने हैं, तो आवेदन जो है आपको ऑफलाइन ही भरने होंगे। और सबसे बड़ी बात, इसको आवेदन जो फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको कहाँ पे भेजने होंगे, तो यहाँ पे सबसे पहले बता दें वो एड्रेस, तो एड्रेस नोट कर लीजिएगा। The director National Institute of Fashion Technology, NIFT campus, Mithapur farms, Patna eight triple zero zero one, Bihar. इस एड्रेस पे आपको फॉर्म को फिलअप करके भेजना होगा। Application for the post of, यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म जो भरेंगे तो किस पोस्ट के लिए आप भर रहे हैं उस पोस्ट को यहाँ पे नोट जरूर कीजिएगा। इन सारी चीज़ों को आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, कुछ सामान्य निर्देश के बारे में जो बताया गया है इन सभी चीज़ों के। बात करें इसका एप्लीकेशन फॉर्म का, तो अब यहाँ पे देख सकते हैं ये एप्लीकेशन फॉर्म कुछ इस तरह से है। यहाँ पे देख सकते हैं ये फॉर्म जो आया हुआ है राष्ट्रीय फैशन प्रौद्योगिकी संस्थान पटना, से आया हुआ है और निफ्ट परिसर मीठापुर फॉर्म्स पटना, इसी फॉर्म इसी पे आपको सेंड करने होंगे। और यहाँ पे जो आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर जो दिया गया है पोस्ट अप्लाई फॉर, यानी कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो यहाँ पे अवश्य डालें। और यहाँ पे जो देख सकते हैं इन सारी चीज़ों को आप फिर फॉर्म को फिलअप करने के बाद इस एड्रेस पे आपको सेंड करने होंगे, जैसा कि यहाँ पे बताया गया है। अब बात करें इसमें जो डॉक्यूमेंट क्या-क्या चीज़ आपको लाने होंगे, तो आयु प्रमाण पत्र और शैक्षणिक प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, अनुभव आदि प्रमाण पत्र के साथ संलग्न किए जाने चाहिए। और साथ ही साथ आपको बता दें तो डिमांड ड्राफ्ट जो पाँच सौ नब्बे रुपया का जो आपको आवेदन शुल्क जो लगेंगे वो भी आपको इस साथ में इसके अटैच करना है सभी के फोटोकॉपी, तभी आप फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। अदरवाइज आप पाँच सौ नब्बे रुपया का जो फॉर्म फिलअप है, फॉर्म फिलअप फी है, वो अगर आप नहीं देते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और सबसे बड़ी बात, इस फॉर्म को आप लोग डाउनलोड कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए और आपको एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में भी पता चल जाएगा। और साथ ही साथ हम वहाँ पे भी बहुत सारे वैकेंसी के लिए अपडेट भी करते रहते हैं, तो ये भी फॉर्म आपको मिल जाएगा और वो जो आपने एडवर्टाइजमेंट देखा है उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं वहीं से। तो आशा करते हैं सभी जानकारी आपको अच्छे लगे होंगे। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिए, जिससे कि लेटेस्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलता है इस तरह के एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हमारे साथ। जय।